Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. तो प्यारे दोस्तों, आपका लास्ट पेपर बचा है Environment Education का, ठीक है। तो इसका हम लोग फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं, Super Fast Revision करेंगे, टाइम ज़्यादा नहीं लेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा हम लोग रिवीजन कर लेंगे ताकि चीज़ें आपको रिमाइंड हो पाएँ, आपको फिर से याद हो पाएँ। ये सारी क्लासेस जो आज मैं जो इसमें कराऊंगा वो आप पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है, लेकिन आज जो है आपका एक रिवीजन हो जाएगा। ओके, चलिए फिर शुरू करते हैं। देखिए, पर्यावरण संरक्षण को समर्पित कुछ दिवस हैं, तो इन दिवस को ध्यान रखिएगा। पूछ सकता है कि जो है कौन सा दिवस किस दिन मनाया जाता है, किस डेट में मनाया जाता है। विश्व वन्य जीव दिवस आपका 3 मार्च को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है। विश्व जल दिवस आपका 22 मार्च को मनाया जाता है। विश्व मौसम दिवस 23 मार्च को मनाते हैं। पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल, विश्व धरोहर दिवस 28 अप्रैल, विश्व मधुमक्खी दिवस 20 मई को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय जैविक विविधता दिवस 22 मई को मनाते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाते हैं। वन महोत्सव दिवस 1 जुलाई, विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस 28 जुलाई, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस 29 जुलाई और विश्व जैव ईंधन दिवस 10 अगस्त को मनाते हैं। ओजोन परत संरक्षण दिवस आपका 16 सितंबर को मनाते हैं। विश्व पर्यटन दिवस 27 सितंबर, विश्व प्रकृति दिवस 3 अक्टूबर, वन्य प्राणी सप्ताह 1 से 7 अक्टूबर, अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक आपदा दिवस 2 अक्टूबर को मनाते हैं। विश्व पशु कल्याण दिवस 4 अक्टूबर, विश्व आवासीय दिवस 5 अक्टूबर, विश्व जैव विविधता संरक्षण दिवस आपका 24 नवंबर को मनाते हैं। और राष्ट्रीय पर्यावरण दिवस 19 नवंबर से 18 दिसंबर तक चलता है। विश्व संरक्षण दिवस 3 दिसंबर, विश्व मृदा दिवस 5 दिसंबर, विश्व सॉरी जैव विविधता दिवस आपका 29 दिसंबर को मनाते हैं। आप देखिए आगे बढ़ते हैं। पर्यावरण शब्द परि और आवरण दो शब्दों से मिलकर के बना है। जहां परि का अर्थ होता है चारों ओर, आवरण का अर्थ होता है घेरा या ढका हुआ। पर्यावरण का अर्थ है चारों तरफ से घेरना या चारों तरफ से ढका हुआ। पर्यावरण को अंग्रेजी शब्द इन्वायरमेंट है। पर्यावरण को इंग्लिश में एनवायरनमेंट कहते हैं, जिसकी उत्पत्ति फ्रेंच के शब्द, भाषा फ्रेंच है, फ्रेंच शब्द एनवायरोनेर से हुई है, जिसका अर्थ होता है पड़ोस। क्या होता है? पड़ोस। पृथ्वी को चार क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। स्थलमंडल, जलमंडल, सॉरी पर्यावरण को चार भागों में बांटा गया है, चार क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल, जैवमंडल। पृथ्वी का लगभग एक तिहाई यानी कि 29% भाग स्थलमंडल है। कितना? 29%। पृथ्वी का लगभग दो तिहाई 71% भाग जल से ढका हुआ है। पृथ्वी के चारों ओर मौजूद वायु के आवरण को वायुमंडल कहते हैं। पृथ्वी का वह संकीर्ण क्षेत्र जहां स्थल, जल एवं वायु मिलकर जीवन को संभव बनाते हैं, उसे जैवमंडल कहा जाता है।
जैवमंडल जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियां प्रदान करता है। पर्यावरण जैविक और अजैविक घटकों का सम्मिश्रण होता है। पर्यावरण जैविक और अजैविक घटकों का सम्मिश्रण होता है। वायुमंडल की सबसे निचली परत क्षोभ मंडल है। ठीक है, चिपको आंदोलन की शुरुआत उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी। चिपको आंदोलन उत्तराखंड राज्य से संबंधित है। चिपको आंदोलन के प्रणेता सुंदरलाल बहुगुणा थे। चिपको आंदोलन दक्षिण में अप्पिको आंदोलन के रूप में उभरकर सामने आया। अप्पिको कन्नड़ भाषा का शब्द है जो कन्नड़ में चिपको का पर्यायवाची है। पर्यावरण संबंधी जागरूकता का यह आंदोलन अगस्त उन्नीस सौ तिरासी में कर्नाटक के उत्तर कन्नड़ क्षेत्र में शुरू हुआ था। अप्पिको आंदोलन के प्रणेता पांडुरंग हेगड़े थे। कौन? पांडु पांडुरंग हेगड़े थे। भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया गया। जिस रूप में पौधे नाइट्रोजन प्राप्त करते हैं वह नाइट्रेट होती है। उन्नीस सौ छियासी में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया। पृथ्वी के चारों ओर गैसों के समूह को वायुमंडल कहते हैं। पृथ्वी का अपमार्जक है जीवाणु और कवक, ये पृथ्वी के अपमार्जक हैं। प्लास्टिक पर्यावरण के लिए हानिकारक है। पर्यावरण अध्ययन में क्षेत्र भ्रमण का मुख्य उद्देश्य प्रत्यक्ष अनुभव करना होता है। हमारे पर्यावरण में नाइट्रोजन गैस का सबसे अधिक सांद्रण होता है। पारिस्थितिक के अंतर्गत वातावरण एवं जीव समुदाय का अध्ययन किया जाता है। पारिस्थितिक के पारिस्थितिकी के अंतर्गत वातावरण एवं जीव समुदाय का अध्ययन किया जाता है। बहुत ही सुपर फास्ट पढ़ रहे हैं हम लोग। पारिस्थितिकी को अंग्रेजी में इकोलॉजी कहा जाता है, जिसकी उत्पत्ति ग्रीक भाषा के ओइकोस व लोगों से मानी जाती है। पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में रेटर ने किया था। पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम एजी टॉन्सले ने किया था। देखिए यहाँ पे पारिस्थितिक शब्द है, यहाँ पारिस्थितिकी तंत्र है। ठीक है, पारिस्थितिक शब्द का प्रयोग अठारह सौ पैंसठ में रेटर ने किया था और वहीं पर तंत्र पूछ ले तो इसका प्रयोग एजी टॉन्सले ने किया था। पारिस्थितिकी को सर्वप्रथम परिभाषित करने वाले अर्नेस्ट हैकल हैं। कौन है? अर्नेस्ट हैकल हैं। पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक हैं, जैविक और अजैविक। मेडॉक्स ने पारिस्थितिकी को मस्तिष्क की एक दशा कहा है। पारिस्थितिक तंत्र प्रकृति की एक क्रियात्मक इकाई है। वे जंतु जो शाकाहारी और मांसाहारी दोनों होते हैं वे सर्वभक्षी कहलाते हैं। मृतोपजीवी कवक एवं जीवाणु अपघटनकर्ता के अंतर्गत आते हैं। मृतोपजीवी कवक एवं जीवाणु अपघटनकर्ता के अंतर्गत आते हैं। एक जीव से दूसरे जीव में भोज्य पदार्थों का स्थानांतरण खाद्य श्रृंखला कहलाता है, इकोसिस्टम कहलाता है। पौध पौधों द्वारा कार्बन का जैविक भंडारण होता है। सभी सजीवों का को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से भोजन पौधों से मिलता है। सभी सजीवों को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से भोजन पौधों से मिलता है।
पौधों में गैसों का आदान प्रदान पत्तियों के द्वारा होता है। प्रकृति में ऑक्सीजन का प्रमुख स्रोत हरे पौधे होते हैं। पौधों का प्रजनन अंग फूल होता है। पौधों का प्रजनन अंग फूल होता है। एस फिटिंग के अकॉर्डिंग जीवों की पारिस्थितिकी कारकों को योग पर्यावरण है। पर्यावरण शिक्षा से सचेतना, जागरूकता व व्यवहारिकता का विकास होता है। पूर्व प्राथमिक स्तर से पर्यावरण शिक्षा देना प्रारंभ करते हैं। किस स्तर से? पूर्व प्राथमिक स्तर से। हरे पौधों को पारिस्थितिकी में उत्पादक कहा जाता है। हरे पौधों को पारिस्थितिकी में उत्पादक कहते हैं। मानव पर्यावरण संबंध एक धनात्मक संकल्पना है। परितंत्र में मानव सर्वाहारी है। क्या है? सर्वाहारी है। सर्वाधिक जैव विविधता उष्णकटिबंधीय वनों में पाई जाती है। ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन के लिए यूएसए देश सर्वाधिक उत्तरदायी है। अम्ल वर्षा की खोज रॉबर्ट रूंस स्मिथ ने की थी। सर्वप्रथम अम्लीय वर्षा स्वीडन 1972 में हुई थी। स्वीडन में 1972 में हुई थी। अम्लीय वर्षा कारखानों से होती है। अम्लीय वर्षा से जलमंडल, जीवमंडल, भवन एवं मूर्तियां ये सभी प्रभावित होते हैं। ग्लोबल वार्मिंग का मुख्य कारण हरित गृह प्रभाव है। नॉर्वे देश में सबसे अधिक अम्लीय वर्षा होती है। कोलकाता को स्मोक सिटी ऑफ इंडिया कहा जाता है। मृदा प्रदूषण का सबसे महत्वपूर्ण कारक प्लास्टिक है। मृदा प्रदूषण का सबसे महत्वपूर्ण कारक प्लास्टिक है। ध्वनि की तीव्रता डेसिबल में मापी जाती है। ध्वनि प्रदूषण 80 से 90 डेसिबल ध्वनि होने से होता है। पॉलीथीन की थैलियों को नष्ट नहीं किया जा सकता क्योंकि ये वे पॉलीमर से बनी होती हैं। किससे? पॉलीमर से बनी होती हैं। भारत का सर्वाधिक प्रदूषित नगर अंकलेश्वर है। पेपर इस तरीके से पूछे जा रहे हैं जैसे कि आपका शिक्षा का तकनीक पेपर, चलो ये तो आप बहुत कमेंट करेंगे सर अच्छा हुआ, बहुत अच्छा हुआ, और मैं भी खुश हूँ कि ये पेपर बहुत अच्छा हुआ आप लोगों का। लेकिन अब हम लोग देख करके ये समझ गए कि ये नहीं हम कह सकते कि पेपर में ये नहीं आएगा वो नहीं आएगा। पेपर बड़ा घुमा फिरा के और नए ढंग से पूछ रहा है। धूल प्रदूषण रोकने के लिए सीता अशोक वृक्ष का उपयुक्त माना गया है। सीता अशोक वृक्ष को उपयुक्त माना गया है। वायु प्रदूषण को वृक्षों के द्वारा कम किया जा सकता है। वायु प्रदूषण का कारण धुआं है। वायुमंडल में ओजोन परत समताप मंडल में विद्यमान है। वायुमंडल में ओजोन परत कहाँ है? समताप मंडल में। ओजोन छिद्र का मुख्य कारण क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हैं। वनों के विनाश को वनोन्मूलन कहते हैं। वनों के विनाश को वनोन्मूलन कहते हैं। वन्य जीवों का विनाश वनोन्मूलन का प्रभाव है। वनों के संरक्षण हेतु वर्ष 1980 में कानून बनाया गया था। अपशिष्ट पदार्थों को खाने वाले जीवों को मृतक पक्षी कहा जाता है। सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को वायुमंडल सोख लेता है। ग्रीन हाउस गैसें, ओजोन परत का क्षरण तथा प्रदूषण जलवायु परिवर्तन के ये सभी कारण हैं। पृथ्वी पर अधिकांश पीने योग्य जल हिमशैल के रूप में उपलब्ध है। आगे बढ़ते हैं।
अब इस क्लास को डिस्कस करेंगे बहुत फास्ट तरीके से। ये हम पहले करवा चुके हैं, लेकिन इसमें हम लोग बहुत फास्ट पढ़ेंगे ताकि पूरा रिवीजन हो सके। और ये आपके चारों यूनिट का आपके अकॉर्डिंग आपके मतलब टोटल जो है आपकी जो चार यूनिट हैं उनका पूरा इसमें निचोड़ है। देखिए चारों यूनिट के क्वेश्चंस मिलेंगे आपको। पर्यावरण के बोध का स्रोत सर्वप्रथम हमें कहाँ के साहित्य से प्राप्त होता है? यूनानी साहित्य से। पर्यावरण किन दो शब्दों से मिलकर बना है? परि प्लस आवरण। इन्वायरोनेर किस भाषा का शब्द है? फ्रांसीसी भाषा का शब्द है। जस्ट मोमेंट प्लीज, आगे बढ़ते हैं, टाइम वेस्ट नहीं, फटाफट रिवीजन। जीवों की पारिस्थितिकी कारकों का योग पर्यावरण है, यह कथन आपका एच फिटिंग का है। प्रभावी दशाओं का योग जिसमें प्राणी रहते हैं पर्यावरण कहलाता है, ऐसा एच जी टॉन्सले कहते हैं। लैंडिस ने पर्यावरण को कितने भागों में विभाजित किया है? तीन भागों में विभाजित किया है। पर्यावरण से अभिप्राय है, क्या अभिप्राय है? भौतिक, जैविकी एवं सांस्कृतिक तत्वों की अंतःक्रियात्मक व्यवस्था जो अंतर संबंधित होता है पर्यावरण कहलाता है। भूमि, जल, वायु, पौधों एवं पशुओं की प्राकृतिक दुनिया जो इनके चारों अस्तित्व में है पर्यावरण कहलाता है। उन संपूर्ण दशाओं का योग जो व्यक्ति को एक समय बिंदु पर घेरे हुए होती हैं पर्यावरण कहलाता है। इसलिए ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा इसमें। पर्यावरण एक अविभाज्य समष्टि है जिसकी रचना भौतिक, जैविक इन सभी तंत्रों से होती है, यानी कि भौतिक, जैविक, सांस्कृतिक तत्वों वाले पारस्परिक क्रियाशील तंत्रों से होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इसमें से कौन सा कथन गलत है, कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पे आपका जो सी ऑप्शन है, पर्यावरण भौतिक संसाधनों का भंडार है लेकिन जैविक का नहीं है, ये बात गलत है। पर्यावरण भौत पर्यावरण अभी हमने पढ़ा ऊपर कि पर्यावरण जो है वह भौतिक, जैविक, सांस्कृतिक तत्वों वाले पारस्परिक क्रियाशील तंत्रों से बना हुआ है। भौतिक पर्यावरण का कौन तत्व नहीं है? तो बस्तियां जो हैं ये पर्यावरण के भौतिक तत्व के अंतर्गत नहीं आती हैं। हैबिटेयर किस भाषा का शब्द है? हैबिटेयर आपका लैटिन भाषा का शब्द है। किसने कहा है पर्यावरण एक बाह्य शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है? ईजे रॉय ने ये बात कही है। पर्यावरणीय भविष्य का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ हुआ था? यह आपका फिनलैंड में हुआ था। कहाँ हुआ था? फिनलैंड में हुआ था। Environmental and behaviour challenge challenge and possibility नामक सेमिनार किस विश्वविद्यालय में हुआ था? ये आपका बरकतुल्लाह विश्वविद्यालय में हुआ था। शिक्षा और पर्यावरण के बीच संक्रिया पर्यावरण को जन्म देती है, यह कथन आपका एच वी चित्ती बाबू का है। पर्यावरणविद डॉरेन मिर ने पर्यावरण के कितने कारक बताए हैं? तो इन्होंने सात कारक बताए हैं। किस, कितने? सात बताए हैं। मुख्य रूप से पर्यावरण के कितने प्रकार हैं? तो मुख्य रूप से दो ही प्रकार हैं। हार्ट ने वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में पर्यावरणीय शिक्षा के लिए कितनी विशेषताओं को तैयार किया? इन्होंने 25 विशेषताओं को तैयार किया। विकासशील देशों में पर्यावरण शिक्षा कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये आपका नई दिल्ली में आयोजित हुआ था। पर्यावरण शिक्षा के उद्देश्य आपके ज्ञान और समझ, जागरूकता, कौशल, ये सभी इन, इन सभी को डेवलप करना पर्यावरण शिक्षा का उद्देश्य होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका डी राइट हो जाएगा। मानव के, जस्ट मानव के लिए पर्यावरण शिक्षा आवश्यक है, उसके पर्यावरण संरक्षण के लिए, सामाजिक विकास के लिए, वैज्ञानिक विकास के लिए, इन सभी के लिए मानव के लिए पर्यावरण शिक्षा आवश्यक है। पर्यावरण शिक्षा से विकास होता है, सचेतना का, व्यवहारिकता का और जागरूकता का, इन सभी से जो है पर्यावरण का विकास होता है। पर्यावरण, पर्यावरण शिक्षा का पढ़ाना, सॉरी, पर्यावरण शिक्षा को पढ़ाना प्रारंभ करते हैं हम लोग कहाँ से? पूर्व प्राथमिक स्तर से पर्यावरण शिक्षा बच्चों को देना शुरू कर देते हैं। प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या है? ये आपका झील जो है या प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है। पर्यावरणीय शिक्षा के लक्ष्य एवं उद्देश्य के निर्धारण का प्रारंभ कब हुआ था? वर्ष 1975 में हुआ था। ये हम लोग पढ़ चुके हैं पहले, इसलिए फर्स्ट रिवीजन चल रहा है। कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या है? खेत जो है कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र का एक उदाहरण है। लवणीय जल पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या है? तो ये आपका प्रवाल भित्ति हो जाएगा। वन के पारिस्थितिक तंत्र में कवक को किस समूह में सम्मिलित किया जाता है? अपघटनकर्ता के समूह में सम्मिलित किया जाता है। स्वच्छ जल पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या है? तालाब। तालाब स्वच्छ जल पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है। एक पारिस्थितिक तंत्र में उत्पादकों एवं उपभोक्ताओं की संख्या को कौन निश्चित करते हैं? जलवायु संबंधी कारक निश्चित करते हैं। पारिस्थितिक तंत्र के पादपों व प्राणियों के पारस्परिक संबंधों का आधार क्या है? पोषण संबंध है। ये जो है पारिस्थितिक तंत्र के पादपों और प्राणियों के पारस्परिक संबंधों का आधार है। हरे पौधों को पारिस्थितिकी में क्या कहते हैं? उत्पादक कहते हैं। पर्यावरण की परिभाषा क्या है? अबायोटिक एवं बायोटिक घटक के मिलने से पर्यावरण बनता है, यही पर्यावरण की परिभाषा है। मानव पर्यावरण संबंध एक धनात्मक संकल्पना है। कैसी? एक धनात्मक संकल्पना है। पर्यावरण के अंतर्गत हमारे पेड़ पौधे, जीव जंतु, रिश्ते नाते, संस्कृति, मकान, सड़कें, पूजा स्थल, फैक्ट्रीज, है ना, बिल्डिंगें, मंजिलें, ये सभी इसके अंतर्गत आता है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन का घटक नहीं है? तो इसमें जो सौरमंडल है वो पर्यावरण अध्ययन का घटक नहीं है। मानव, वायुमंडल, जलमंडल, ये सभी पर्यावरण अध्ययन के घटक हैं। पारिस्थितिकी यानी कि इकोलॉजी शब्द को देने वाले आपके ई हैकल यानी कि अर्नेस्ट हैकल हैं। परितंत्र, परितंत्र का तत्व है तो भौतिक तत्व, सौर ऊर्जा, जैविक तत्व, ये सभी परितंत्र के तत्व हैं। जीरो डिग्री सेल्सियस से तीस डिग्री सेल्सियस तक तापमान के बढ़ने पर श्वसन क्रिया की सर्वाधिक दर कितनी होगी? तो ये पच्चीस डिग्री सेल्सियस हो जाएगी। किसी परितंत्र में होते हैं, क्या होते हैं? जैविक अजैविक पदार्थ। किसी परितंत्र में जैविक और अजैविक दोनों प्रकार के पदार्थ होते हैं। खाद्य श्रृंखला के आधार पर जो जीवधारी होते हैं वे प्रकाश संश्लेषी पादप होते हैं। प्रकृति में ऊर्जा का मुख्य स्रोत आपका सूर्य है। उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं कौन? परजीवी।
परजीवी उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं। पारिस्थितिकी निकेत निक की संकल्पना को प्रतिपादन किया था, किसने किया था? ग्रीनेल्स ने किया था। किसने किया था? ग्रीनेल्स ने किया था। परितंत्र में बाज का स्थान कहाँ पे है? तो इसका सर्वोच्च उपभोक्ता, परितंत्र में बाज का स्थान सर्वोच्च उपभोक्ता के रूप में है। परितंत्र में जो मानव है वह सर्वाहारी है। परितंत्र में जैविक एवं अजैविक घटकों के मध्य की जो योजना कड़ी है वह जैव संरचना है। क्या है? जैव संरचना है। सर्वप्रथम जैव विविधता शब्द का प्रयोग किसने किया था? डब्ल्यू जी रोजेन ने किया था। विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव जो है वह सुंदरवन है। जैव विविधता को नष्ट करने में किसकी भूमिका संभव है? पॉलीथीन की भूमिका अधिक इसमें संभव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन तो बहुत बड़ा है, कोई बात नहीं है, पढ़ते हैं। प्रकृति एवं प्राकृतिक, क्योंकि क्या पता आ जाए। प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधन अंतर्राष्ट्रीय संरक्षण संघ द्वारा प्रकाशित रेड डेटा बुक्स में जो है निम्नलिखित सूचियां सम्मिलित की हैं। किसकी सूचियां सम्मिलित की हैं? तो इसमें विभिन्न देशों में प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधन संरक्षण हेतु संरक्षित स्थलों की सूची इसमें शामिल की गई है। केवल बी यानी कि केवल क्यू इसमें सही है आपका। निम्न क्षेत्रों पर विचार कीजिए, जैसे कि पूर्वी हिमालय हो गया, पूर्वी भूमध्य सागरीय क्षेत्र, उत्तर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया। उपरोक्त में से कौन सा जैव विविधता के हॉट स्पॉट हैं? तो इसमें आपका केवल पी, पूर्वी हिमालय जो है ये जैव विविधता के हॉट स्पॉट हैं। खनिजों से प्राप्त खाद्य पदार्थ नमक और फिटकरी हैं। संरक्षण वर्तमान पीढ़ी का भावी पीढ़ी के लिए त्याग है। जो भी संरक्षण है, जो बचाव है, वो हमारा आने वाली पीढ़ी के लिए एक हमारा त्याग है। यह कथन किसका है? ये एलो का है। मिट्टी की क्षारीयता का पीएच मान सदा सात से अधिक रहता है। कितना? सात से अधिक रहता है। पारिस्थितिकी की प्रकृति क्या है? इसमें कला की और विज्ञान की। पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी की प्रकृति कला और विज्ञान दोनों की है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी, ए और बी दोनों राइट हो जाएंगे। परितंत्र परितंत्र का तत्व है, परितंत्र का तत्व आपका सौर ऊर्जा, जैविक तत्व और भौतिक तत्व, ये तीनों ही है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। पारिस्थितिकी की पाठ्यवस्तु होती है तो ये आपकी जीवमंडल और उनका वातावरण, ये दोनों ही पारिस्थितिकी की पाठ्यवस्तु होती हैं। ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। परितंत्र का मुख्य रूप है, मुख्य रूप आपका इसमें प्राकृतिक, मानवीकृत और अंतरिक्ष, ये तीनों ही ऑप्शन सही हो जाएंगे। D is the right one. एक उत्तम पारितंत्र का घटक होता है अजैविक पदार्थ, उत्पादक और उपभोक्ता, ये तीनों ही उत्तम परितंत्र के घटक होते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। ठीक से पढ़ के जाइएगा, फिर बाद में ये मत कहना सर क्वेश्चन बड़े टफ आए थे और पढ़े हुए नहीं आए, यहीं से पेपर आएगा।
वर्षा जल संचयन क्या है? वर्षा जल संचयन हमारा वर्षा जल का संग्रहण और भंडारण है। वर्षा जल संचयन का उद्देश्य होता है भूजल पुनर्भरण के लिए। वर्षा जल संचयन का उद्देश्य भूजल पुनर्भरण के लिए होता है। निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान में जल संचयन की परंपरागत विधि नहीं है? नाली। नाली जो है ये राजस्थान में जल संचरण की परंपरागत विधि नहीं है। निम्नलिखित में से क्या अटल भूजल योजना का उद्देश्य है? भूजल प्रबंधन अटल भूजल योजना का उद्देश्य है। निम्न में से कौन पानी की कमी के लिए जिम्मेदार नहीं है? तो भारी वर्षा पानी की कमी के लिए जिम्मेदार थोड़ा ना है, ये तो पानी को और ज़्यादा हमारे हम तक पहुंचा रहा है ना भारी बारिश। पर्यावरण पर्यटन के दौरान हमें जो है पेड़ पौधों का भी ध्यान रखना चाहिए, अन्य पर्यटकों की निजता का भी ध्यान रखें और जीव जंतुओं की शांति का भी ध्यान रखना चाहिए, इसलिए ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। पर्यावरण पर्यटन के बढ़ते कारोबार के क्या कारण हैं? तो उनका नए रोजगार के कारण है, सरकार को भारी राजस्व भी मिलता है और जैव विविधता को प्रोत्साहन मिलता है, इसलिए ऑप्शन नंबर इसमें आपका डी राइट हो जाएगा। पर्यटन पर्यावरण पर अपना प्रभाव डालता है, कैसे डालता है? प्राकृतिक वनस्पतियों का नुकसान करके भी डालता है, प्रदूषण को बढ़ोतरी देता है, ट्रैफिक भी जाम करता है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। वायुमंडल में निम्नलिखित में से किसके उत्सर्जन से अम्लीय वर्षा होती है? तो नाइट्रोजन तथा सल्फर डाइऑक्साइड के उत्सर्जन से अम्लीय वर्षा होती है। ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन के लिए कौन सा देश सर्वाधिक उत्तरदायी है? तो इसमें यूएसए जो है वो सर्वाधिक उत्तरदायी है। हरित गृह प्रभाव में किस गैस की सर्वाधिक प्रमुखता रहती है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस की सर्वाधिक प्रमुखता रहती है। ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा। विश्व में हरित गैसों में भारत का जो अधिगम है वो कितना है? एक है। किस देश में सर्वप्रथम अम्लीय वर्षा हुई थी? स्वीडन में हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर में। अभी पहले भी आपको बताया है। अम्लीय वर्षा जो होती है वह आपकी कारखानों से होती है। और जो है कि आपको बताते चले नॉर्वे देश में सर्वाधिक अम्लीय वर्षा होती है। किस देश में? नॉर्वे देश में सर्वाधिक अम्लीय वर्षा होती है। अंतर्राष्ट्रीय अम्ल वर्षा सूचना केंद्र आस्लो में स्थापित किया गया। अंतर्राष्ट्रीय अम्ल वर्षा सूचना केंद्र आस्लो में स्थापित किया गया। ओजोन ओ थ्री जो है वह द्वितीय प्रदूषक है। ओजोन यानी कि ओ थ्री जो है वह द्वितीय प्रदूषक है। अंटार्कटिका में ओजोन परत का सर्वाधिक विनाश सितंबर और अक्टूबर के माह में होता है। अंटार्कटिका में ओजोन परत का सर्वाधिक विनाश सितंबर और अक्टूबर के माह में होता है। स्मोक सिटी ऑफ इंडिया आपका कोलकाता को कहा गया है। प्रकाश रासायनिक धूम कोहरे की रचना के लिए निम्न में से कौन सा एक आवश्यक नहीं है? ऑक्सीजन आवश्यक नहीं है। भारतीय समुद्र तटीय जल के प्रदूषण का प्रमुख कारण आपका औद्योगिक बहिस्राव है। क्या है? औद्योगिक बहिस्राव है। सबसे ज़्यादा प्रदूषण किससे होता है? यह आपका सीओ से होता है। कार्बन मोनोऑक्साइड। ध्वनि प्रदूषण कितने डेसिबल ध्वनि से होने से होता है? आप अस्सी से नब्बे।
किस उपग्रह द्वारा ओजोन क्षेत्र की उपस्थिति दर्ज की गई थी? ये आपकी निबस सेवन के द्वारा, निबस सेवन उपग्रह के द्वारा ओजोन क्षेत्र की उपस्थिति दर्ज की गई थी। मृदा प्रदूषण का सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? प्लास्टिक। मृदा प्रदूषण जो हो रहा है उसका सबसे महत्वपूर्ण कारक आपका प्लास्टिक है। धुंध कोहरे का निर्माण होता है धुएं प्लस रेडियो एक्टिव पदार्थ से धुंध कोहरे का निर्माण होता है। वायु प्रदूषण के विश्वसनीय संकेतक कौन-कौन है इसमें? लाइकन और मॉस जो हैं ये वायु प्रदूषण के विश्वसनीय संकेतक हैं। जल प्रदूषण किससे होता है? तो जल प्रदूषण आपका प्रदूषित जल, जल को प्रदूषित करने से जल प्रदूषण होता है। सर्वाधिक जल प्रदूषण किससे होता है? औद्योगिक जल प्रदूषण से सर्वाधिक जल प्रदूषण होता है। जल प्रदूषण नियंत्रण और निवारण, निवारण अधिनियम कब बना? ये आपका वर्ष 1974 में बना था। किसकी मापक इकाई डेसिबल है? तो ये आपकी ध्वनि की मापक इकाई डेसिबल है। किसकी? ध्वनि की। कितने डेसिबल से अधिक ध्वनि मानव के कान को क्षति पहुंचा सकती है? नब्बे से नब्बे डेसिबल से अधिक जो ध्वनि होती है वह मानव के कान को क्षति पहुंचा सकती है। और आपको बताते चलें 120 डेसिबल से अधिक ध्वनि घातक, 150 डेसिबल से अधिक ध्वनि घातक होती है, है ना। ग्लोबल वार्मिंग का कारण कार्बन डाइऑक्साइड गैस में वृद्धि है। ग्लोबल वार्मिंग का कारण कार्बन डाइऑक्साइड गैस में वृद्धि है। वायु प्रदूषण का कारण धुआं है। क्या है? वायु प्रदूषण का कारण क्या है? धुआं है। कौन सी वायु, कौन सी गैस वायु को अधिक प्रदूषित करती है? कार्बन मोनोऑक्साइड गैस वायु को अधिक प्रदूषित करती है। वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है वृक्षों के द्वारा। अम्लीय वर्षा की खोज किसने की थी? रॉबर्ट रुंग्स स्मिथ ने की थी। रॉबर्ट रुंग्स स्मिथ ने अम्लीय वर्षा की खोज की थी। कृषि क्षेत्र में वायु प्रदूषण का प्रमुख कारण क्या है? रासायनिक कार, रासायनिक कार्बन, अवशिष्ट, रासायनिक कीटनाशक, ये तीनों ही कृषि क्षेत्र में वायु प्रदूषण के प्रमुख कारण हैं। ग्लोबल वार्मिंग का प्रमुख कारण हरित गृह प्रभाव है। क्या है? हरित गृह प्रभाव है। योजना विधि में सबसे अधिक योगदान किसका है? रूसो और फ्रोबेल का है। योजना विधि में सबसे अधिक योगदान, अब देखिए यहाँ पे दो क्वेश्चन हो गए आपके। अगर ऑप्शन में आपका किलपैट्रिक यहाँ पे देखो नहीं है, अगर ऑप्शन में किलपैट्रिक नहीं है तो आप रूसो फ्रोबेल को लगाएंगे, और अगर किलपैट्रिक है तो फिर आप किलपैट्रिक को ही लगाएंगे ऑप्शन में, ठीक है। ओजोन परत को हानि पहुंचाने वाले, पहुंचाने वाला घरेलू उपकरण कौन सा है? एयर कंडीशनर है। ओजोन संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका 16 सितंबर को मनाया जाता है। ओजोन किससे बनती है? ओजोन आपकी ऑक्सीजन से बनती है। विश्व पर्यावरण दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? विश्व पर्यावरण दिवस आपका 5 जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है?
पाँच जून को मनाया जाता है। योजना विधि किस दर्शन के सिद्धांतों पर आधारित है? योजना विधि आपकी प्रयोजनवाद, किसकी? प्रयोजनवाद दर्शन के सिद्धांतों पर आधारित है। योजना विधि के जन्मदाता किलपैट्रिक हैं। योजना विधि के जन्मदाता किलपैट्रिक हैं। Carbon dioxide, sulphur dioxide, carbon monoxide द्वारा कौन सा प्रदूषण होता है? तो इससे आपका वायु प्रदूषण होता है। कैसा? वायु प्रदूषण होता है। हमारे पर्यावरण को बचाने के लिए तीन प्रकार के आर हैं, कौन कौन से? कम उपयोग और पुनः चक्रण। और निम्नलिखित में से कौन सा योजना पद्धति का सिद्धांत है? तो अनुभव का सिद्धांत, उद्देश्य का सिद्धांत और क्रियाशीलता का सिद्धांत, ये तीनों ही योजना पद्धति के सिद्धांत हैं। ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा योजना विधि का पद नहीं है? तो योजना का निर्माण करना योजना विधि का पद नहीं है। वाद विवाद एक शैक्षणिक सामूहिक प्रक्रिया है जिसमें शिक्षक और विद्यार्थी सहयोगपूर्ण ढंग से किसी समस्या या प्रकरण पर बातचीत करते हैं। यह परिभाषा जेम्स एम ली के द्वारा दी गई है। समाजीकृत अभिव्यक्ति पद्धति के द्वारा छात्रों में किसका विकास होता है? तो इसमें प्रेरणा शक्ति का, आत्मनिर्णय का और आत्मविश्वास का, इन सभी का विकास होता है। तो फिर ऑप्शन नंबर आप डी को टिक कर देंगे। निम्न में से कौन सी पद्धति परंपरागत पद्धति कहलाती है? तो इसमें आपकी पाठ्यपुस्तक पद्धति और भाषण पद्धति जो है ये पाठ्यपुस्तक परंपरागत पद्धति कहलाती है। ठीक है, तो ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन सी वाणिज्य शिक्षण की पद्धति नहीं है? तो निगमन और आगमन जो पद्धति है यह वाणिज्य शिक्षण की पद्धति नहीं है। वर्ष 1918 तक किस पद्धति का रूप स्पष्ट हुआ? तो सी योजना पद्धति का। वर्ष 1918 तक योजना पद्धति का रूप स्पष्ट हो पाया था। निम्न में से वाणिज्य शिक्षण की कौन सी पद्धति नवीनतम है? तो इकाई पद्धति जो है वो नवीनतम है। निम्न में से कौन सी पद्धति विवादास्पद है? तो समस्या समाधान पद्धति को विवादास्पद पद्धति में रखा गया है। इनमें से किस विधि के प्रयोग के समय, आपको बता दें व्याख्यान विधि के प्रयोग के समय अध्यापक तो सक्रिय रहता है परंतु छात्र निष्क्रिय रूप से बैठे रहते हैं। छात्र पैसिव होता है और टीचर एक्टिव होता है। निम्न में से कौन सा योजना विधि का पद नहीं है? योजना का निर्माण करना योजना विधि का पद नहीं है। समाजीकृत अभिव्यक्ति पद्धति के द्वारा छात्रों में किसका विकास होता है? तो उसमें प्रेरणा शक्ति का, आत्मनिर्णय का और आत्मविश्वास का, इन सभी का विकास होता है। खोज व्यूह रचना, खोज व्यूह रचना का विकास किसने किया था? जे एस ब्रूनर ने किया था। मस्तिष्क प्रबल संवेदन आव्यूह का विकास करने वाले आपके ओसबर्न हैं। शिक्षण विधियों एवं शिक्षण व्यूह रचनाओं में अंतर होता है उद्देश्यों का। प्रभुत्ववादी शिक्षण आव्यूह में शामिल नहीं है, इसमें ऐतिहासिक खोज शामिल नहीं है।
प्रोजेक्ट सिद्धांत का प्रोजेक्ट सिद्धांत प्रोजेक्ट पद्धति का सिद्धांत कौन सा है? तो इसमें स्वदेशीयता, स्वतंत्रता और सामाजिक विकास, ये तीनों ही प्रोजेक्ट पद्धति के सिद्धांत हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। सुकरात का शिक्षण आव्यूह है प्रश्नोत्तर। सुकरात के द्वारा दी गई शिक्षण विधि आपकी प्रश्नोत्तर विधि है। भ्रमण जो है निम्न विधि का उदाहरण है, तो भ्रमण आपकी निरीक्षण विधि का उदाहरण है। प्रोजेक्ट योजना विधि के जन्मदाता आपके किलपैट्रिक हैं। किसने कहा प्रोजेक्ट एक स्वदेशी प्रक्रिया है जिसे मन लगा करके सामाजिक वातावरण में किया जाए, ऐसा किलपैट्रिक ने कहा है। क्षेत्राटन विधि की विशेषता इसमें से नहीं है। समय की बचत करना क्षेत्राटन विधि की विशेषता नहीं है, बाकी तीनों ही क्षेत्राटन विधि की विशेषताएं हैं। वह विधि जो ज्ञानेंद्रियों से सीखने की विधि है वह है भ्रमण विधि, जिसमें हम आँखों द्वारा देखते हैं, कानों द्वारा सुनते हैं, है ना, अधिक से अधिक इंद्रियों का यूज़ करते हैं तो हम ज़्यादा बेहतर सीख पाते हैं। समस्या समाधान विधि के कितने सोपान हैं? पांच सोपान हैं। समस्या समाधान विधि के पांच सोपान हैं। योजना व समस्या विधि में अंतर होता है, निष्कर्षों की दृष्टि से अंतर, दृष्टि में अंतर होता है। योजना विधि के जो जनक हैं वो किस देश के हैं? तो योजना विधि के जनक आपके अमेरिका के हैं। छोटे बच्चों के लिए उपयुक्त मानी जाती है समस्या समाधान विधि, छोटे बच्चों के लिए उपयुक्त मानी जाती है। वायुमंडल में ओजोन परत कहाँ विद्यमान है? यह आपकी समताप मंडल में है। हरित प्रभाव का मुख्य कारण क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड जो है, या हरित गृह प्रभाव का मुख्य कारण है कार्बन डाइऑक्साइड। ओजोन छिद्र का मुख्य कारण क्या है? तो इसका मुख्य कारण है क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। कौन सी गैस वायुमंडल में मिलने पर अम्लीय वर्षा का कारण बनती है? ईथेन और सॉरी सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो गैसें हैं यह वायुमंडल में मिलने पर अम्लीय वर्षा का कारण बनती हैं। वनों के विनाश को वनोन्मूलन कहते हैं, पहले भी आपको बता चुके हैं। वनों के वनों के पारिस्थितिक उपयोग क्या हैं? तो वनों के पारिस्थितिक उपयोग हमारी भूमि की सुरक्षा, प्रदूषण और वर्षा, ये तीनों ही वनों के पारिस्थितिक उपयोग हैं। वनोन्मूलन का कारण है, वनोन्मूलन का कारण क्या है? ईंधन के लिए लकड़ी का प्रयोग, वन्य उत्पाद का उपयोग, ये दोनों ही वनोन्मूलन के कारण हैं। वनोन्मूलन का प्रभाव वन जीवों का विनाश है, है ना। वन संरक्षण का उपाय है कि हम वृक्ष अधिक से अधिक वृक्ष लगाएं और वनों की रक्षा करें, यही का जो है का रास्ता है। वन संरक्षण द्वारा वन प्रबंधन के अंतर्गत विचार है किसका? वन संरक्षण। और इसके बाद आगे बढ़ेंगे। वनों के संरक्षण हेतु कानून यानी कि एक्ट बनाया गया था, वर्ष 1980 में बनाया गया था। कब बनाया गया था? वर्ष 1980 में। ताजमहल को खतरा है, ताजमहल को किससे खतरा है? सल्फर डाइऑक्साइड से ताजमहल को खतरा है। ग्रीन हाउस गैसें हैं, C O two, C F C, C H four, ये ग्रीन हाउस गैसें हैं। अम्ल वर्षा होती है, अम्ल वर्षा कारखाने वाले क्षेत्र में जहां एस ओ टू की अधिकता होती है वहां अम्ल वर्षा होती है। ग्रीन हाउस, देखिए ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करने वाली गैस नहीं है। नाइट्रोजन ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करने वाली गैस नहीं है।
हानिकारक पराबैंगनी किरणों से पृथ्वीवासियों की रक्षा करती है कौन? ओजोन परत। कौन करती है? ओजोन परत। ओजोन परत में सबसे बड़ा छिद्र कहाँ पाया गया है? अंटार्कटिका में पाया गया है। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस आपका 16 सितंबर को मनाया जाता है। आगे बढ़ेंगे, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, विश्व में अम्ल वर्षा से सर्वाधिक प्रभावित देश आपका कौन सा है? नॉर्वे और स्वीडन। वन संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? यह आपका वर्ष 1980 में लागू हुआ था। अम्लीय वर्षा का रूप होता है, अम्लीय वर्षा का रूप नम वर्षा और शुष्क वर्षा ये दोनों ही हो सकते हैं। हरित भवन का संबंध किससे होता है? कार्बन डाइऑक्साइड से हरित भवन का संबंध होता है। ओजोन छिद्र से प्रभावित, ओजोन छिद्र से प्रभावित होता है तो इससे पृथ्वी का तापमान भी बढ़ता है, समुद्र का जल स्तर भी बढ़ता है और मौसम परिवर्तन भी होता है। ठीक है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। ओजोन छिद्र स्थित है, ये आपका जो है उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव दोनों में स्थित है, ए और बी दोनों राइट हो जाएंगे। अम्लीय वर्षा से प्रभावित होता है तो इससे जलमंडल, जीवमंडल, भवन और मूर्तियां ये सभी प्रभावित होते हैं। ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। और नेक्स्ट वन क्वेश्चन है, देखिए पाठ्यक्रम संपादन की मुख्य क्रिया है तो उसमें नियोजन, नियंत्रण और प्रशासन व्यवस्था ये तीनों ही पाठ्यक्रम संपादन की मुख्य क्रियाएं हैं। पाठ्यक्रम विकास की मुख्य प्रक्रिया है आपकी मूल्यांकन करना, पृष्ठपोषण देना और उद्देश्यों का प्रतिपादन। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट है। पाठ्यक्रम संपादन का संबंध किससे है? अनुदेशात्मक अनुदेशानात्मक प्रारूप से है। पाठ्यक्रम संपादन का संबंध अनुदेशात्मक प्रारूप से है। पाठ्यक्रम विकास का अभिक्रम माध्यमिक बोर्ड, शिक्षा राज्य परिषदें और अध्ययन समितियां ये तीनों ही हैं। कैरिकुलम किस भाषा का शब्द है? तो ये आपका कैरिकुलम जो है ये आपका लैटिन भाषा का शब्द है। कैरिकुलम क्यूरेरे शब्द से उत्पन्न हुआ है। क्यूरेरे किस भाषा का शब्द है? सॉरी, कैरिकुलम जो है ये आपका अंग्रेजी भाषा का शब्द है और क्यूरिकुलम क्यूरेरे शब्द से बना है और जो क्यूरेरे है ये आपका लैटिन भाषा का शब्द है। पाठ्यक्रम पर्यावरण में होने वाली क्रियाओं का योग है, किसका कथन है? ये आपका एनन का कथन है। भारत सरकार ने पर्यावरण विभाग की स्थापना कब की? तो ये 1982 में की थी। भारत सरकार ने पर्यावरण विभाग की स्थापना 1982 में की थी। भारत सरकार द्वारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? तो ये आपका वर्ष 1986 में पारित किया गया। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी? ये आपकी 22 जुलाई 1946 को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा।
यूनेस्को की स्थापना कब की गई? यूनेस्को की स्थापना आपकी वर्ष 1945 में की गई। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ? यह आपका वर्ष 1986 में पारित हुआ। सतत विकास शब्द का पहली बार प्रयोग करने वाले हार्लेम ब्रांड ब्रेंडर ब्रेंडरलैंड थे। हार्लेम ब्रेंडरलैंड थे। किस पर्यावरण का मुख्य उद्देश्य पर्यावरण सुरक्षा के साथ टिकाऊ विकास को प्राप्त करना था? जोहान्सबर्ग सम्मेलन पर्यावरण, जो जोहान्सबर्ग सम्मेलन था उसका पर्यावरण का मुख्य उद्देश्य पर्यावरण सुरक्षा के साथ टिकाऊ विकास को प्राप्त करना था। टिकाऊ विकास के अंतर्गत किस पर विशेष ध्यान दिया जा रहा था? ऊर्जा पर विशेष ध्यान दिया जा रहा था। सतत विकास की अवधारणा किस आयोग की देन है? यह आपकी ब्रंटलैंड आयोग की देन है। सतत विकास शब्द का पहली बार प्रयोग आपका वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पर्यावरण अपघटन के कारण उत्पन्न होने वाले परिणामी खतरों में शामिल है। इसमें बाढ़ और सूखा भी शामिल है। पर्यावरण जागरूकता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से निम्न में से कौन सी प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है? तो इसमें आपका ग्रीन ओलंपियाड का आयोजन किया जाता है। इनमें से कौन एक पर्यावरण समस्या नहीं है? तो जल का संरक्षण जो है ये पर्यावरण समस्या नहीं है। पर्यावरण संरक्षण संरक्षण अधिनियम बनाया गया, ये आपका वर्ष 1986 में बनाया गया था। वन संरक्षण अधिनियम ये आपका वर्ष 1980 में बनाया गया था। संयुक्त राष्ट्र संघ ने विश्व चार्टर पारित किया, ये आपका वर्ष 1972 में पारित किया गया था। पर्यावरण विघटन के कारक हैं प्राकृतिक और मानवीय, ये दोनों ही पर्यावरण विघटन के कारक हैं। पर्यावरण संरक्षण जो समस्या है यह पूरे विश्व की समस्या है। पर्यावरण कानूनों को लागू करने में जो बाधा है वह कमजोर आर्थिक स्थिति, जन सामान्य की अज्ञानता, धार्मिक एवं सामाजिक रीति रिवाज, ये तीनों ही पर्यावरण कानूनों को लागू करने में बाधाएं उत्पन्न कर रहे हैं। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में जो धाराएं हैं वो 26 धाराएं हैं। कितनी धाराएं हैं? 26 धाराएं हैं। राष्ट्रीय वन नीति कब बनी? यह आपकी वर्ष उन्नीस सौ बावन में बनी थी और वर्ष 1980 में वन संरक्षण अधिनियम बनाया गया था। ठीक है, वर्ष 1986 में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम बनाया गया था। वर्ष 1986 में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, 1980 में वन संरक्षण अधिनियम। इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। श्रव्य दृश्य सामग्री की विशेषता यह है कि शिक्षक को अक्रियाशील बना देती है। पर्यावरण शिक्षण में क्रियात्मक उद्देश्य की पूर्ति के निर्मित निमित्त जिस सहायक सामग्री का प्रयोग किया जा सकता है वह श्रव्य सामग्री है। पर्यावरण शिक्षण में सहायक सामग्री की सहायता करती है विषय वस्तु को मनोरंजक बनाने में। किसमें? विषय वस्तु को मनोरंजक बनाने में। निम्न में से कौन चिपको आंदोलन से संबंधित हैं? सुंदरलाल बहुगुणा। मेधा पाटेकर किस आंदोलन से संबंधित हैं? ये आपके नर्मदा आंदोलन से संबंधित हैं। मेधा पाटेकर नर्मदा आंदोलन से संबंधित हैं।
और नेक्स्ट वन is, देखिए कौन भारत में पर्यावरण आंदोलन से संबंधित नहीं है? तो इसमें वर्गीज कुरियन जो है ये संबंधित नहीं है। चिपको आंदोलन प्रारंभ हुआ था उत्तराखंड से शुरू हुआ। और अगर पूछ रहे चिपको आंदोलन किस राज्य से संबंधित है तब भी आप बताएंगे उत्तराखंड। पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया रियो डी जेनेरियो में। संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा पर्यावरण एवं सतत विकास का पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था वर्ष उन्नीस सौ बानबे में। कब? वर्ष उन्नीस सौ बानबे में। रियो प्लस ट्वेंटी घोषणा पत्र का शीर्षक क्या था? The future we want. Chipko आंदोलन के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? वनों की सुरक्षा। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? नैरोबी में स्थित है। कहाँ स्थित है? नैरोबी में स्थित है। वर्ष 2002 में जोहान्सबर्ग में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन का मुख्य मुद्दा क्या था? वायु प्रदूषण स्वच्छता विकास। वायु प्रदूषण स्वच्छता विकास। भारत में पर्यावरणीय संरक्षण अधिनियम पारित हुआ, यह आपका वर्ष उन्नीस सौ छियासी में पारित हुआ था। किस आंदोलन का नारा है? पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययिता है। चिपको आंदोलन का नारा है। किसका नारा है? चिपको आंदोलन का नारा है। दक्षिण भारत का पर्यावरण संरक्षण से संबंधित आंदोलन कौन सा है? अप्पिको आंदोलन। कौन सा है? अप्पिको आंदोलन। पादप संरक्षण से कौन सा आंदोलन संबंधित है? यह आपका चिपको आंदोलन संबंधित है। प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन ये आपका वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में हुआ, 1979 में हुआ था। और अब इसकी बात करेंगे, देखिए पृथ्वी शिखर सम्मेलन जो है यह एजेंडा 21 है। पृथ्वी शिखर सम्मेलन प्लस फाइव हुआ, ये वर्ष 1997 में हुआ। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का प्रथम शिखर सम्मेलन संपन्न हुआ, नई दिल्ली में संपन्न हुआ। कहाँ संपन्न हुआ? नई दिल्ली में संपन्न हुआ। संयुक्त राष्ट्र संघ के तहत पर्यावरणीय मुद्दों का पहला बड़ा सम्मेलन ये आपका उन्नीस सौ बहत्तर में आयोजित किया गया था। विश्व का पहला पर्यावरण सम्मेलन कहाँ हुआ था? स्टॉकहोम स्वीडन में हुआ था। स्टॉकहोम स्वीडन में हुआ था। निम्न में से कौन पर्यावरण इंजीनियर के नाम से विख्यात है? जी डी अग्रवाल पर्यावरण इंजीनियर के नाम से विख्यात हैं। और कौन नर्मदा बचाओ आंदोलन से संबंधित है? बाबा आमटे नर्मदा बचाओ आंदोलन से संबंधित हैं। अप्पिको किस भाषा का शब्द है? कन्नड़ भाषा का शब्द है अप्पिको। अप्पिको आंदोलन कब शुरू किया गया? अप्पिको आंदोलन आपका वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में शुरू हुआ। चिल्का बचाओ आंदोलन जो था ये आपका वर्ष उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुआ। जंगल बचाओ आंदोलन की शुरुआत आपकी बिहार से हुई है। गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? यह आपका पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाता है। किस पुरस्कार को ग्रीन नोबेल पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है? गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार को।
गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? यह आपका वर्ष उन्नीस सौ नवासी में प्रारंभ किया गया था। भारतीय, प्रथम भारतीय जिसे गोल्डन पर्यावरण पुरस्कार ने नवाजा गया, पुरस्कार से नवाजा गया, ये आपके मेधा पाटेकर थे। इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में की गई। प्रदूषण निवारण के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ बानवे में प्रारंभ किया गया था। प्रदूषण निवारण के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार उन्नीस सौ बानवे में प्रारंभ किया गया था। डॉक्टर सलीम अली राष्ट्रीय वन्य जीव पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? ये आपका वन्य जीव संरक्षण के लिए प्रदान किया जाता है। राजीव गांधी वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार किनको प्रदान किया जाता है? ये आपका वन्य जीवन संरक्षण के लिए व्यक्ति को प्रदान किया जाता है। ग्लोबल 500 पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? ये आपका यूएनईपी के द्वारा प्रदान के द्वारा प्रदान किया जाता है। किस सम्मेलन के आधार पर 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है? स्टॉकहोम सम्मेलन के आधार पर 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। किसके आधार पर? स्टॉकहोम सम्मेलन सम्मेलन के आधार पर। अप्पिको आंदोलन किससे संबंधित है? यह आपका पेड़ बचाओ से संबंधित है। अप्पिको आंदोलन किस राज्य में चलाया गया था? यह आपका कर्नाटक में चलाया गया था। साइलेंट वैली बचाओ आंदोलन आंदोलन जो था यह आपका वर्ष नाइनटीन सेवेंटी एट वर्ष में प्रारंभ हुआ। कौन? साइलेंट वैली बचाओ। टिहरी बांध संघर्ष किस वर्ष प्रारंभ हुआ? यह आपका वर्ष 1990 में प्रारंभ हुआ था। टिहरी बांध संघर्ष 1990 में प्रारंभ हुआ था। ओजोन परत के संरक्षण के लिए कौन सा सम्मेलन आयोजित हुआ? वियना सम्मेलन। ओजोन परत के संरक्षण के लिए वियना सम्मेलन आयोजित हुआ। टोरंटो सम्मेलन का आयोजन वर्ष 1988 में हुआ। टोरंटो सम्मेलन का आयोजन वर्ष 1988 में हुआ। एजेंडा 21 पर कितने देशों ने सहमति प्रदान की? एक सौ बयासी देशों ने। एजेंडा 21 को प्रभावी बनाने के लिए न्यूयॉर्क सम्मेलन का आयोजन हुआ। एजेंडा 21 को प्रभावी बनाने के लिए न्यूयॉर्क सम्मेलन का आयोजन हुआ। ग्लोबल वार्मिंग के द्वारा हो रहे जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए क्योटो प्रोटोकॉल आयोजित आयोजन हुआ। किसका? क्योटो प्रोटोकॉल का आयोजन हुआ। जोहान्सबर्ग सम्मेलन रियो प्लस टेन का आयोजन कब किया गया? वर्ष 2002 में। जलवायु परिवर्तन पर कानकुन सम्मेलन का आयोजन कब किया गया? वर्ष 2010 में किया गया। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल लागू हुआ वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में लागू हुआ। किस सम्मेलन के दौरान संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी का जन्म हुआ? स्टॉकहोम सम्मेलन। किस सम्मेलन के दौरान? स्टॉकहोम सम्मेलन के द्वारा दौरान संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी का जन्म हुआ।
पर्यावरण जागरूकता, पर्यावरण जागरूकता के लिए कौन सी प्रतियोगिता आयोजित की जाती है? Green olympiad. प्यारे दोस्तों, आप लोग में से कुछ लोग कहेंगे सर इतने फास्ट क्यों पढ़ दिया, तो प्यारे दोस्तों आपका ये रिवीजन ही तो करा रहे हैं ना, इसलिए इतना फास्ट पढ़ रहे हैं। अब इतना टाइम नहीं है कि इसको समझाते चले ना, क्योंकि ये क्लास हम पहले भी करा चुके हैं, ये पीडीएफ, ठीक है, आपने इसको पहले से भी पढ़ रखा होगा और आप फिर इसको दोबारा पढ़ रहे होंगे ताकि आप रिवाइज कर पाएँ। और इसके बाद मैं आपको दो, दो क्लासेस और प्रोवाइड कराऊंगा, उसके लिए इंतजार कीजिए, ठीक है। इसको बढ़िया से पढ़िए फ्रेश माइंड होकर के, उसके बाद फिर दूसरा, तीसरा, तीन क्लासेस, दो क्लासेस और प्रोवाइड कराएंगे। पर्यावरण जागरूकता में विकास करते हैं ज्ञानात्मक पक्ष का, किसका? ज्ञानात्मक पक्ष का। पर्यावरण शिक्षण का घटक है बालक और पर्यावरण, दोनों ही पर्यावरण शिक्षा के घटक हैं। पर्यावरण जागरूकता का घटक है भौतिक और जैविक, ये दोनों ही पर्यावरण जागरूकता के घटक हैं। तो प्यारे दोस्तों क्लास यहीं पे एंड होती है, वेट कीजिए सेकंड क्लास का। और हंड्रेड परसेंट मैं कह सकता हूं कि कल का जो पेपर होगा वो जितना आज मैं आपको तीनों क्लासेस में कराऊंगा वहीं से आएगा, ठीक है। Thank you, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।